हेलो फ्रेंड्स, Java Programming के लेक्चर नंबर 21 में आपका स्वागत, 20 में आपका स्वागत है। इस लेक्चर में पिछले लैंग्वेज में हम लोगों ने डिफरेंट Package के विषय में जानकारी ली थी। अब इस Package को थोड़ा सा एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे हम। और सबसे पहला Package है जावा में Java dot L A N G package. तो ये जो एल ए एन जी Package है, इसका क्या मतलब है, क्या मकसद है और क्यों बनाया गया है इस Package को। स्वाभाविक है कि जो भी Package बनाए गए हैं वो यूजर और एक प्रोग्रामर को ध्यान में रख के बनाए गए हैं, खास करके प्रोग्रामर को सुविधा प्रोवाइड किया जाए ताकि वो आसानी से प्रोग्रामिंग कर सकें। तो सवाल है कि किस तरह की सुविधा प्रोवाइड करता है हमारा जावा डॉट लैंग। सबसे पहले इसको अगर डिफाइन करना हो तो आप लिखेंगे, writing any Java program the most commonly required classes and interfaces are encapsulated in Java dot lang package. देखिए, जब हम जावा में प्रोग्रामिंग करते हैं या किसी भी प्रोग्रामिंग में कुछ न कुछ डिफ़ॉल्ट फंक्शन है। अगर प्रोसीजर ओरिएंटेड की बात हम करें, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में कुछ न कुछ ऐसे ऑपरेशन हैं, ऐसे क्लासेज हैं, ऐसे इंटरफेस हैं जो संभवतः सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। तो उनको एक कंटेनर में हम डाल दिए, एक Package के अंदर डाल दिए। मोस्ट कॉमनली जितने भी यूज्ड रिक्वायर्ड हमारे पास क्लास है, हर वो क्लास जिसकी ज़रूरत बार-बार पड़ती है हमारे प्रोग्रामिंग में, उसको बार-बार लिखना नहीं पड़े, इसलिए वो डिफ़ॉल्ट लिखा जाता है और उसको हम इस Package में रखते हैं जावा डॉट लैंग में। It is available by default to every Java program. कोई भी जावा का वर्जन आप ले लें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसमें हो सकता है क्लासेज का नंबर ऑफ क्लास कम ज़्यादा हो, लेकिन वो सब में उपलब्ध होगा। अब बाय डिफ़ॉल्ट ये Java dot lang package available हो जाता है। इसके लिए अलग से कुछ इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं होती है। इंपोर्ट स्टेटमेंट का इस्तेमाल करना ही नहीं है, सीधी सी बात है। It is not required to import Java dot lang package. और important classes are present in Java lang package में जो मोस्ट कॉमन है, जिनकी ज़रूरत पड़ेगी वो हम देखेंगे। तो इसमें सबसे पहले ऑब्जेक्ट क्लासेज, ऑब्जेक्ट क्लासेज में आप देखेंगे, उसकी ग्रुपिंग करेंगे तो स्ट्रिंग क्लासेज हैं, स्ट्रिंग बफर क्लासेज हैं, स्ट्रिंग बिल्डर क्लासेज हैं, रैपर क्लासेज हैं, auto boxing and unboxing classes हैं, मैथ लाइब्रेरी क्लासेज हैं, मल्टी थ्रेडिंग सपोर्ट है, low level system access class है, एरर एंड एक्सेप्शन क्लासेज हैं। एक सामान्य प्रोग्रामिंग में हम आप देखते हैं, हम ऐसा पाते हैं कि स्ट्रिंग ऑपरेशन हो, मैथमेटिकल ऑपरेशन हो, खास करके लो लेवल सिस्टम सपोर्ट की बात है, एरर एंड एक्सेप्शन हैंडलिंग की बात है, मल्टी थ्रेडिंग सपोर्ट, ये बहुत ही कॉमन ऑपरेशन है जो हर प्रोग्रामर की ज़रूरत है और हर प्रोग्रामर को इसके रिक्वायरमेंट होता है, इसके मेथड की ज़रूरत पड़ेगी, इस क्लास को भी ज़रूरत पड़ेगी। तो ऑलरेडी डिफ़ॉल्ट इस क्लास बना करके और इस Package में रख दिया गया है। और सबसे बड़ी बात है कि ये डिफ़ॉल्ट उपलब्ध है, इसके लिए किसी इंपोर्ट की ज़रूरत नहीं। मतलब अगर जावा का कोई भी वर्जन आप इस्तेमाल करते हैं, जावा प्रोग्राम का यूज करते हैं, प्रोग्रामिंग करते हैं, तो ये डिफ़ॉल्ट आपके पास उपलब्ध है, आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसके सारे क्लासेज आपके लिए उपलब्ध हैं। ये आप मान लीजिए कि इस Package के अंदर वो सारे कॉमन क्लासेज अवेलेबल हैं जो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामर को, चाहे बिगनर हो चाहे एडवांस हो, सबकी ज़रूरत को ध्यान में रख के इस Package को बनाया गया है। अब ज़रा गौर से देखें कुछ, अब इसमें जितने भी क्लास हैं धीरे-धीरे एक-एक स्टेप में आगे बढ़ेंगे, क्योंकि एक क्लास के अंदर बहुत सारे मेथड होंगे और उसी मेथड का हम इस्तेमाल करते हैं अपने प्रोग्रामिंग में। तो हर क्लास में कुछ-कुछ जो मेथड हैं उन पर डिटेल डिस्कशन हम आगे करेंगे। अभी सिर्फ देखना है कि ऑब्जेक्ट क्लासेस के तौर पर हमारे पास क्या-क्या उपलब्ध है। तो स्ट्रिंग मैनिपुलेशन के लिए स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग बफर है, स्ट्रिंग बिल्डर है, नंबर है, कैरेक्टर है, बुलियन है, वॉइड है, इस तरह के बहुत सारे क्लासेज हैं जो ऑलरेडी बने हुए हैं और इनका डायरेक्ट इस्तेमाल हम कर लेते हैं। इसमें एक जो नई बात है वो है रैपर क्लासेज। देखिए रैपर क्लासेज का मतलब एक बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझिए कि Java Programming जो है, हम जनरली क्या बोलते हैं कि it is fully object oriented program. तो फुल्ली ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम कहने का मतलब कोई भी वेरिएबल आप डायरेक्ट डिक्लेयर नहीं कर सकते उसमें। लेकिन जावा में भी हम अगर ऐसा लिखते हैं इंट ए, तो ये जो ए है वो इंटीजर डेटा टाइप है, इंटीजर टाइप का वेरिएबल है और डायरेक्ट आप डिक्लेयर कर रहे हैं। सवाल है कि ये कॉन्सेप्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का तो नहीं है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में तो हर एलिमेंट ऑब्जेक्ट है, क्लास का पार्ट है। तो इस तरह के प्रोविजन को ध्यान में रखते हुए हमने एक स्पेशल रैपर क्लास बनाया और उस क्लास के अंदर जो हमने ऑब्जेक्ट लगाए हैं byte, short, integer, lang, float, double, इन सबको कंबाइन करके एक सेपरेट एक ही ग्रुप के क्लास में रखे, उनको हम लोग बोलते हैं रैपर क्लासेज।
तो यहाँ पर अगर आप देखें java.lang Package में, तो इस तरह के वो सारे क्लास हमारे पास उपलब्ध हैं, डिफ़ॉल्ट उपलब्ध हैं, जिनको किसी तरह के इंपोर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये लैंग्वेज स्वतः ही अवेलेबल है सबके पास और आसानी से इस लैंग्वेज का इस्तेमाल हम अपने प्रोग्रामिंग में कर सकते हैं। अब अगले लेक्चर में हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि ये सारे ऑब्जेक्ट के अंदर जो हमारे पास क्लासेज हैं इनका क्या-क्या मतलब है। अगर हम स्ट्रिंग क्लास की बात करें, स्ट्रिंग बफर क्लास की बात करें, तो उनके अंदर कौन-कौन से मेथड हैं, मोस्ट कॉमन जो मेथड हैं जो इनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, उस पर हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे और हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये हमारे लिए कितने फ्रूटफुल हैं। ये सारे क्लास अगर नहीं हो तो जावा में प्रोग्रामिंग बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो कोई भी बिगनर को उतना डिटेल में नहीं बताया जाता इसके विषय में, लेकिन जब वो थोड़ा बहुत प्रोग्रामिंग, अब हम मान के चल रहे हैं कि आप छोटे-मोटे प्रोग्राम बना सकते हैं, प्रोग्राम के लॉजिक को समझ सकते हैं, प्रोग्राम किस तरह से फ्लो हो रहा है, उसमें क्लास कैसे बना रहा है, क्लास को कैसे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो अब आप आसानी से समझ पाएंगे कि जो उपलब्ध हमारे पास क्लासेज हैं या उनके अंदर जो मेथड हैं उनका हम डायरेक्ट इस्तेमाल कैसे करते हैं, क्यों कर पाते हैं, क्योंकि हमारे पास already java.lang Package उपलब्ध है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब वहाँ पर फिर और डिटेल में डिस्कशन करेंगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।